नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सब्ट्रैक्ट द फॉलोइंग, आपको इसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। फ्रैक्शन टर्म्स हैं, सेम वही मेथड की लाइक टर्म्स हैं, उसको सिंगल टाइम लिख लेंगे सेवन को, ऊपर माइनस है तो माइनस कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको सभी सम ये करने हैं, ओके। हाँ जी बेटा, अब सिक्स सम पे देखिए, ये थोड़ा डिफरेंट है, सिंप्लीफाई, ठीक है। इसमें आपको थ्री जो फ्रैक्शंस दे दिए उसको आपको सॉल्व करना है। सॉल्व करने का मेथड वही सेम है कि पहले आप नीचे डिनोमिनेटर को देखो क्या वो सेम है, कि तीनों टर्म्स लाइक टर्म्स में हैं। अगर हैं तो बिल्कुल ईजी है, अगर नहीं है तो उसको हम, हमें एलसीएम लेना पड़ेगा। तो ये सेम नहीं है तो मैंने थ्री ट्वेल्व नाइन, ठीक है, तीनों का एलसीएम ले लिया। पीछे हमने जो सम किए हैं उसमें आपने क्या किया है, दो दो फ्रैक्शंस को सॉल्व किया है, तो उसमें दो टर्म्स का एलसीएम लेते थे हम, यहाँ पर तीन आ गए तो तीनों का एलसीएम इकट्ठा ले लेंगे, ठीक है। मैंने तीन का एलसीएम इकट्ठा ले लिया, इसको सॉल्व कर लिया जब तक आपका वन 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 ना आ जाए, ठीक है। तो जो भी आपके फैक्टर्स आए उनको मैंने मल्टीप्लाई किया, थर्टी सिक्स आ गया, तो आपका एलसीएम कितना हो गया, थर्टी सिक्स। अब मैं हर टर्म के डिनोमिनेटर को थर्टी सिक्स बनाऊंगी, तो मैंने पहले फर्स्ट टर्म ले ली, ठीक है। फर्स्ट टर्म को मल्टीप्लाई किससे करेंगे, थ्री को देखो आप किससे मल्टीप्लाई करोगे आपका थर्टी सिक्स आ जाए, ट्वेल्व से, तो ट्वेल्व को ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया, आपका ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। उसके बाद आपको सेवन बाई ट्वेल्व ले लिया, उसको आपको ट्वेल्व थ्री या थर्टी सिक्स होते हैं तो थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, तो आपका ये आंसर आ गया, ठीक है। ऐसे ही थर्ड टर्म को भी ऐसे ही उस डिनोमिनेटर सेम कर लिया, अंडरस्टैंड। अब जिस जैसे टू बाई थ्री है, ठीक है, उसकी जो वैल्यू आई आप उसकी जगह राइट कर दोगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर राइट की, सेवन बाई ट्वेल्व है उसकी वैल्यू भी वही राइट कर दोगे, लेकिन साइन वही डालोगे जो पहले था माइनस का, फिर प्लस का है प्लस का साइन डालोगे, उसके बाद टू बाई नाइन की जो वैल्यू आई है एट बाई थर्टी सिक्स वो राइट कर दोगे, ठीक है। अब देखिए डिनोमिनेटर तीनों टर्म्स का सेम हो गया तो उसको सिंगल टाइम राइट कर लेंगे, ठीक है। ऊपर वाले टर्म्स एज it is लिख लेंगे जो साइन उनके दिए हुए हैं। अब पहले ट्वेंटी फोर में से ट्वेंटी वन माइनस कर दिए, ठीक है, आपके पास जो भी टर्म आएगी प्लस एट कर दोगे उसमें से, फिर आपका आंसर आ जाएगा eleven by thirty six. Okay, understand. Seventh question देखिए, what should be added to four four upon fifteen to get eight two by five. ठीक है, इसका मीनिंग क्या है कि आप इस नंबर में क्या ऐड करोगे कि आपके पास आंसर इतना आ जाए।
क्लियर? क्वेश्चन की स्टेटमेंट को समझो पहले कि आप इस टर्म में कितना ऐड करोगे कि आपका आंसर इतना आ जाए। तो मैं सपोज कर लेती हूँ कि मैं इसमें एक्स ऐड कर लेती हूँ। इस टर्म को मैंने लिख लिया और उसमें क्या ऐड कर लिया, एक्स। तो आपका आंसर कितना आ गया, एट टू बाई फाइव। यही कहा ना उन्होंने, इस टर्म में कितना ऐड करें, तो मैंने एक्स ऐड कर लिया, तो कितना आंसर आया, इज इक्वल टू डालकर आप eight two by five write कर दोगे। ठीक है, अब इसको मैंने मिक्स्ड फ्रैक्शन में है ये, इसको सॉल्व कर लिया। फिफ्टीन फोर जा sixty, sixty plus four, sixty four by fifteen plus x, इसको भी मैंने ऐसे सॉल्व कर लिया। क्लियर? उसके बाद देखिए अब ये सिक्सटी फोर बाई फिफ्टीन जो है, ठीक है, एक्स के साथ प्लस में है, तो अगर इसको राइट हैंड साइड में लेके जाओगे तो ये साइन इसका चेंज हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। ठीक है, लेकिन हम लेके क्यों गए उस साइड, क्योंकि हमें एक्स पता करना है, और एक्स पता करने के लिए एक्स के साथ जितनी भी टर्म्स होती हैं हमें दूसरी साइड वो लेकर जानी होती है। ठीक है, तो मैंने वो दूसरी साइड सिक्सटी फोर बाई फिफ्टीन को माइनस में ले लिया। अब फाइव और फिफ्टीन, ठीक है, ये दोनों डिफरेंट हैं, डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो हमें एलसीएम लेके सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो आप एलसीएम से इसको सॉल्व कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर कुछ और मेथड लगाया है, वो भी आप देख लो कि मैंने कैसे इसको किया है। बेटा अगर फाइव और फिफ्टीन, ठीक है, आप देखो कि फिफ्टीन के टेबल में फाइव आ रहा है, जैसे फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है, तो इसका एलसीएम हमें करने की जरूरत नहीं, फिफ्टीन इसका एलसीएम होगा। अगर फिफ्टीन के टेबल में आपका फाइव का फैक्टर आ रहा है तो ये बिल्कुल ईजी है कि इसका जो है एलसीएम क्या होगा, फिफ्टीन होगा। अंडरस्टैंड? तो मैंने फिफ्टीन इसका एलसीएम ले लिया, फिफ्टीन इसके नीचे लिख दिया। ठीक है, अब मैं फाइव, अब इसको लो आप फर्स्ट टर्म को, फाइव को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि आपके एलसीएम के इक्वल आ जाए फिफ्टीन के। सिर्फ चेक करना है, इसको मल्टीप्लाई करना नहीं है, सिर्फ चेक करना है कि फाइव को किससे मल्टीप्लाई करें कि आपका एलसीएम फिफ्टीन आ जाए। थ्री से, फाइव थ्री फिफ्टीन होते तो थ्री से मल्टीप्लाई करके आ जाएगा, तो उस थ्री को आप मल्टीप्लाई करोगे फोर्टी टू के साथ। ठीक है, फोर्टी टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया वन ट्वेंटी सिक्स माइनस, अब फिफ्टीन को किससे मल्टीप्लाई करें कि आपका एलसीएम फिफ्टीन आ जाए, ऑब्वियसली वन से। ठीक है, तो वन को आपको किससे मल्टीप्लाई करना है, सिक्सटी फोर से, सिक्सटी फोर वन जा सिक्सटी फोर। ठीक है, फिर दोनों को माइनस कर लेंगे। ठीक है, आपका ये आंसर आ गया। आप इसको मिक्स फ्रैक्शन में भी राइट कर सकते हो। ठीक है, ये मैंने कुछ मेथड यहाँ पर चेंज किया है, आप इसको एलसीएम लेके भी इसको यहाँ यहीं से सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, ये आपकी मर्जी है, लेकिन हमें थोड़ा सा जो इजी ट्रिक्स हैं वो सीखनी पड़ेंगी, तो आप इसको इस तरीके से ही ट्राई करना। Understand? Okay students, complete your, your notebook. ठीक है, and I will send the worksheets of at this exercise two point one. So thank you very much, bye bye.